ये narendra modi आजकल परिवारवाद पर हमला कर रहे हैं।
मैं इनके परिवारवाद पर सवाल उठाता हूं तो इन लोगों ने बोलना शुरू कर दिया है।
लोकसभा चुनाव से पहले राजनीतिक नेताओं का एक दूसरे पर तंज भरे शब्दों के साथ कमेंट करने का दौर फिर शुरू हो गया है। रविवार को पटना में आरजेडी नेता lalu prasad yadav की प्रधानमंत्री मोदी पर कमेंट के बाद घमासान शुरू हो गया है। राष्ट्रीय जनता दल के नेता lalu prasad yadav ने रविवार को पटना के गांधी मैदान में आयोजित विपक्षी दलों के जनविश्वास रैली के दौरान pm modi पर तीखे हमले किए थे। उन्होंने प्रधानमंत्री narendra modi के खिलाफ व्यंग भरे शब्दों में कहा था, pm modi हर बार परिवारवाद का मुद्दा उठाते रहते हैं, ये क्यों नहीं बताते कि उन्हें क्यों कोई संतान नहीं हुई। वहीं pm modi के हिंदू होने पर भी सवाल उठाए थे। पहले आपको सुनाते हैं कि lalu yadav ने pm modi पर क्या तंज किए थे।
ये narendra modi आजकल परिवारवाद पर हमला कर रहे हैं। अरे भाई, तुम बताओ ना कि तुमको क्यों परिवार में कोई संतान नहीं हो, तुमको हुआ बताओ। ज्यादा संतान होने वाले लोगों को बोलता कि परिवारवाद है, परिवार के लिए लोग लड़ रहे हैं। तुम्हारे पास परिवार नहीं है और तुम हिंदू भी नहीं है।
वहीं प्रधानमंत्री narendra modi ने सोमवार को तेलंगाना के आदिलाबाद में जनसभा को संबोधित किया। इस दौरान pm modi ने आरजेडी सुप्रीमो lalu prasad yadav के एक बयान पर जोरदार पलटवार किया है। pm modi ने कहा है कि मुझ पर परिवारवाद को लेकर निशाना साधा गया है। pm modi ने कहा कि पूरा देश मेरा परिवार है।
मैं इनके परिवारवाद पर सवाल उठाता हूं तो इन लोगों ने बोलना शुरू कर दिया है कि modi का कोई परिवार नहीं है। देश के कोटि कोटि लोग मुझे अपना मानते हैं, अपने परिवार के सदस्य की तरह मुझे प्यार करते हैं और इसलिए मैं कहता हूं 140 करोड़ देशवासी यही मेरा परिवार है। ये नौजवान यही मेरा परिवार है।
वहीं pm modi के इस बयान के बाद कई बीजेपी नेताओं ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट एक्स पर अपने नाम के साथ pm modi का परिवार लिख दिया है। इसी कड़ी में बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने भी अपने नाम के आगे modi का परिवार लिख दिया है। गौरतलब है कि लोकसभा चुनाव से पहले टीका टिप्पणी का दौर शुरू हो गया है। अब 2024 के लोकसभा चुनाव पर पूरे देश की निगाह इसी पर टिकी है कि दिल्ली की कुर्सी पर किसका परचम लहराएगा। Bureau report, the leader Hindi.